Social List is brought to you by Sportsbet.
हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है Social List. सबसे पहले बात आज के शो में क्या है खास। अनुराग तापसी के यहाँ छापा पड़ा, लोगों ने क्या अंदाजा लगाया। Facebook पर मुर्गी वाली ये प्रोफाइल क्यों हो रखी है इतनी Viral. फिर भड़के छात्र अब कहने लगे Modi_Jawab_Do। करेंगे बात खरगोश के एक नौटंकी बाज चैनल की, लेकिन उस सब के पहले सोशल मीडिया के आज के दिन के मुख्य समाचार। Twitter पर टॉप पर ट्रेंड होता नजर आया boycott BBC. BJP IT cell इस तरह के ट्वीट करते मिला, बैन बीबीसी की मांग उठी। हुआ यह कि बीबीसी एशियन नेटवर्क के एक शो बिग डिबेट में एक कॉलर ने पीएम मोदी की मां को गाली दे दी। बात हो रही थी रेसिज्म पर और सिखों की, और गाली दे दी गई हमारे प्रधानमंत्री की माताजी को। किसी को भी गुस्सा आ जाए। लोगों ने कहा भी कि बीबीसी के प्लेटफॉर्म पर ये चीज़ चल कैसे गई। माने सही सवाल है, अगर आपका क्या कंटेंट जा रहा है उस पर कोई कंट्रोल नहीं है तो जिम्मेदारी किसकी बनेगी। शेष बीबीसी एशियन नेटवर्क के सहारे बीबीसी हिंदी की खबरों के स्क्रीनशॉट चले, कई बातें कही गई, बंद कराओ बैन कराओ सरी की बातें। यूट्यूब इंडिया के इंस्टाग्राम पर नजर आई तस्वीर आकाश गुप्ता की, लिखा था आप इस तस्वीर को सुन सकते हैं, और वाकई हम सुन सकते थे उनको कहते हुए कि excuse me brother, brother belt. मस्त स्टैंड अप है, देखने लायक स्टैंड अप है, ट्रेंड हो रहा है, आप देख सकते हैं। इससे याद आया कि कोई एक दिन हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ रहा था कि स्टैंड अप वालों के पीछे एच क्यों लिखा रहता है। भाई वो हैबिटेट का एच है, ये क्या होता है गूगल कर लेना। अब बात करते हैं कनेडियन की। अरे नहीं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, कितने खराब हो आप लोग। अब बात करते हैं कनेडियन डांसर की। मैं नोरा फतेही की भी बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं गुरदीप पंधेर की। उन्होंने क्या करी कि कोरोना की वैक्सीन लगवाई और उसके बाद फ्रोजन लेक में जाकर भांगड़ा करने लगे। मैं वो आदमी जो दिल्ली की इस गर्मी में भी ना नहाने के बहाने खोजता है, इनको ऐसे नाचते देख अंदर तक कांप चुका हूं। मतलब मेरे मन में सवाल आने लगे हैं कि भाई तुमने कोरोना का टीका लगवाया है, सर्दी का नहीं, जुकाम हो जाएगा, अंदर बैठो। कल हमने आपको बताया था कि किस प्रकार किसान आंदोलन पर ट्वीट ना करने पर Ajay Devgn की गाड़ी को रोक लिया गया, उनके साथ बदतमीजी की गई, खरी खोटी सुनाई गई और आ, उनको मतलब ये खरी खोटी सुनाने वाले को अरेस्ट किया गया। आज था अगला दिन, आज चला एक ट्रेंड, hashtag Ajay Devgn kaayar hai। गुटखा खाती हुई तस्वीरें चली, लिखा गया सरदार के किरदार को निभाने वाले Ajay Devgn ना तो सरदार हैं और ना ही असरदार। सुप्रीम कोर्ट में चैम्बर में घुसकर प्रशांत भूषण के साथ शांतिप्रिय प्रदर्शन और अहिंसा पर लंबी डिबेट करने से मशहूर हुए और टी शर्ट और ईयर रिंग्स के लिए प्रख्यात भाजपा के विधायकी के उम्मीदवार रह चुके तजिंदर पाल सिंह बग्गा बताते मिले कि Ajay Devgn की कार को रोकना और गालियां देना protest नहीं है, ये गुंडागर्दी है। आगे सिखिज्म सिखाते हुए मिले। कसम से इंसान वाटाबाउटरी नहीं करना चाहता, लेकिन बग्गा जी क्यूट आदमी हो आप।
चलिए ट्रोल्स को टीच करने से आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज के दिन के बड़े ट्रेंड्स की। Taapsee Pannu, Vikas Bahl, Anurag Kashyap, income tax, इन सब के नाम और ये कीवर्ड्स ट्रेंड होते नजर आए। काहे कि इनके घरों पर छापे पड़े। आयकर विभाग के सूत्रों का कहना था कि टैक्स चोरी के मामले में फैंटम फिल्म से जुड़े हुए लोगों के यहाँ आयकर विभाग की छापेमारी हुई। इसके बाद कांग्रेस समेत तमाम लोग आरोप लगाते हुए मिले कि केंद्र बदले की कार्रवाई कर रही है, एजेंसियों का यूज हो रहा है, टाइप बातें कही गई। बताइए ये कैसा समय आ गया, मतलब एजेंसियां एक्शन ले रही हैं तो लोगों को लगता है कि सरकार लोगों पर नकेल कसने के लिए इनकम टैक्स वालों का यूज करेगी। ऐसा बताइए होता है कहीं किसी देश में? नहीं ना। वैसे अनुराग और तापसी को अलग से बधाई, कम से कम उनके यहाँ इनकम टैक्स का छापा तो पड़ा, वरना आए दिन जितनी फिल्मों का बायकॉट होता है कुछ लोगों को तो लगता होगा कि ऐसी हालत होगी कि इनकम टैक्स वाले घर में जाएंगे और उल्टा फाइनेंशियली मदद करके आएंगे, लौटते हुए कहेंगे कोई मदद चाहिए होगी हमको बताना, हिचकिचाना नहीं। अनुराग फैंस ने लिखा, Anurag Kashyap वो चीज है जो इस छापेमारी पर भी फिल्म बना देगा। जिस बीबीसी को बैन कराने की मांग हो रही थी उसके क्रेडिट मांगने के मामले में कुख्यात कार्टूनिस्ट कीर्तिश भट्ट ने लिखा, एके वर्सेज एके, Anurag Kashyap वर्सेज आयकर। लोगों ने लिखा Anurag Kashyap की नई वेब सीरीज का नाम होगा द रेड. इमोजीज के सहारे लोगों ने मजे लिए कि ये Taapsee Pannu हैं, डिसअपॉइंटेड बट रिलीव्ड फेस, ये Anurag Kashyap हैं, लाउडली क्राइंग फेस, और ये कंगना रणावत हैं, face with tears of joy. ये ट्वीट कॉपी किया तो ऐसा लिख के आया तो हमने ऐसे ही पढ़ दिया। इमोजी समझ आई ना आपको। किसी ने लिखा Taapsee Pannu और Anurag Kashyap फासिज्म के खिलाफ हैं इसलिए जांच के घेरे में है, वरना मेहुल चौकसी जैसा लुटेरा चोर भगोड़ा नरेंद्र मोदी के लिए मेहुल भाई है। हालांकि कुछ लोगों का ऐसा भी कहना था कि एजेंसीज ने छापा मारा है तो कुछ होगा तभी छापा मारा है, उन पर भरोसा रखिए। लिखा गया Anurag Kashyap और Taapsee Pannu के ठिकानों पर इनकम टैक्स का छापा इसलिए नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि ये मोदी विरोधी हैं, इस देश में मोदी विरोधी होने भर से सारे पाप धुल जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं एक नॉन पॉलिटिकल चीज की, बात Facebook की। और Facebook पर Viral हुए एक मुर्गे वाली प्रोफाइल की। बहुत दिनों पहले हमने आपको एक बांग्लादेशी मंत्री की प्रोफाइल दिखाई थी जिनकी प्रोफाइल पर लाखों की संख्या में फोटोज अपलोड हैं और उनकी प्रोफाइल वहां से Viral हो गई। ऐसी अक्सर प्रोफाइल्स Viral होती रहती हैं, किसी में उसी नाम के 4000 लोग ऐड होते हैं, किसी में शैतान के पूजक होते हैं, किसी में छह सौ छाछठ लिखा होता है, कोई एकदम क्रीपी लोगों का समूह होता है, जादू टोना टाइप्स बातें करते रहते हैं। कुल मिला के कोई एक चीज कॉमन होती है जिस कारण उनकी Profile Viral हो जाती है। एक बंदा वो भी आपको याद होगा जिसने अपने वर्क साइट में इतनी कंपनियों के नाम लिख रखे थे जितने Facebook पर पेज हैं, लेकिन इस बार अपना भाई Viral है मुर्गों के कारण, बहुत ही ज्यादा Viral है। माने पूरा Facebook ही इनकी फ्रेंड लिस्ट चेक करो वाली फोटो से पूरा भरा पड़ा है। चारों तरफ मुर्गा ही मुर्गा कहकर लोग प्रोफाइल लिंक शेयर कर रहे हैं। नजर आती है मुदस्सर भाटी की प्रोफाइल, इसी बंदे की फ्रेंड लिस्ट देखने को कहा जा रहा है। एक बार स्क्रॉल करके मुर्गों की फोटो दिखाना।
बंदे की प्रोफाइल में मुर्गे ही मुर्गे हैं। अब देखिए इनके फ्रेंड लिस्ट जिसकी बात हो रही है, सिर्फ और सिर्फ ऐसे लोग भरे पड़े हैं जिनने अपनी डीपी में मुर्गे पकड़ रखे हैं। किसी को मुर्गों से ऐसा भी प्यार हो सकता है क्या? चारों तरफ कोहरा ही कोहरा को इस बंदे के मुर्गा ही मुर्गा के मीम से बदल दिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले सोशल मीडिया की बकैती की एक मस्त बात बताते हैं। कुछ लोगों ने अमेजॉन का नया लोगो देखा तो याद आ गए हिटलर। ऐसा ही कुछ देशों में लोग, कुछ लोगों को नई सरकारें देखकर भी हिटलर याद आ जाता होगा, लोल। तो अब हुआ ये कि इसके बाद अमेजॉन ने अपना लोगो जो है वो बदल लिया। ये फोटो देखिए नई और पुरानी, और बताइए कि क्या ये मूछा, मतलब क्या ये फोटो का लोगो भी आपको हिटलर की मूछ की तरह नजर आ रहा था? Facebook से लेकर Twitter तक नजर आए आज वो पोस्ट जो जुड़े थे hashtag Modi_Jawab_Do से। इन्हीं ट्वीट्स और इन्हीं पोस्ट के बीच कांग्रेस वाले भी अपनी बातें वैसे ही घुसाए जा रहे थे जैसे उस मशहूर फोटो में स्टेज पर नेताजी अपना पेट घुसा रहे होते हैं। Rahul Gandhi भी लिखते मिले छात्रों के सवालों का, बेरोजगारी के इन सालों का, ईयर्स की बात हो रही है, व्यवसायों में पड़े तालों का आज हिसाब दो, hashtag Modi_Jawab_Do। Facebook पर पुराने वीडियो चले जिसमें नरेंद्र मोदी रोजगार की बात कर रहे थे, साथ में लिखा गया मोदी जी जब रोजगार को लेकर वादे करते थे तब युवा तरह तरह के सपने देखने लगते, लेकिन सात सालों तक राज करने के बाद उनके दिखाए के सपनों की हकीकत अब देखिए। IT cell को अपमानित करते हुए भी ट्वीट्स नजर आए, कृपया हॉर्न ना बजाएं, मोदी सरकार सो रही है टाइप्स फोटोज भी चली। हिटलर के नाम पर वो कोट्स चले कि जनता को इतना निचोड़ दो कि वो जिंदा रहने को ही विकास समझे। पक्का हिटलर ने कहा था? मैंने तो हिटलर भी सिर्फ वो चार्ली चैपलिन की फिल्म वाला देखा है, I am not sure. Social list में अब बारी है पिक ऑफ the day की। आज का चैनल है बिनी द बनी। बहुत क्यूट क्यूट खरगोश के वीडियो होते हैं। इसके पहले हमने आपको लेनन वाले चैनल की बात बताई थी, वो भी एक खरगोश वाला चैनल है। इस चैनल पर आपको उस लेवल के ज्ञान वाली बात नहीं मिलती, लेकिन यहाँ मिलता है इंटरटेनमेंट, खरगोश के खिलवाड़ मिलते हैं, थोड़ा सा ड्रामा मिलता है, कई बार स्क्रिप्टेड मामला भी हो जाता है, लेकिन चूंकि सब कुछ खरगोश से जुड़ा हुआ है इसलिए कुछ भी अखरता नहीं है। बाकी थोड़ा क्लिकबेटिश मामला तो हो ही जाता है, तो दुखी मत होइएगा। इसका रीयूनाइटेड वाला वीडियो बड़ा प्यारा है जो वैश्विक स्तर पर भी काफ़ी Viral हुआ था। तो अगर आपको भी मेरी तरह खरगोशों से प्यार है तो ये चैनल आप देख सकते हैं। बाकी आज के Social List में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल। हम चले, टाटा।